नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सबका आपके इस YouTube channel classmate Nitesh पर। दोस्तों, आज का वीडियो का हमारा टॉपिक है word building. इसका एक वीडियो मैंने पहले भी बनाया था, उसमें मैंने word building का पूरा इंट्रो दिया था कि इसमें कौन-कौन से टॉपिक आते हैं और उनको कैसे पढ़ा जाता है। तो अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन या आई बटन दोनों जगह मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो उस वीडियो को देखने के बाद किसी एक व्यूअर ने रिक्वेस्ट की कि सर इस टॉपिक में आप और वीडियो बनाइए। तो आज आपके लिए मैं लेकर आया हूँ नाउन टू नाउन, यानी कि संज्ञा से संज्ञा, दूसरा वर्ड बनाना, नाउन से दूसरा नाउन बनाना, इस पर मैं वीडियो लेकर आया हूँ। तो गाइस, अगर आप इस YouTube channel classmate Nitesh पर नए हैं तो अभी subscribe कर लो यार, और पास ही bell icon है उसे भी हिट कर लो, ताकि फ्यूचर में आप इसी तरीके की एजुकेशन वीडियो पाते रहें। तो गाइस चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं नाउन से नाउन बनने वाले जो वर्ड्स हैं उनको देखते हैं। जैसे अडल्ट, तो ये क्या है, एक वर्ड है जो क्या है, नाउन है, तो इससे बनेगा अडल्टहुड यानी कि वयस्कता। बॉय यानी लड़का, तो इससे बना बॉयहुड। ब्रदर मतलब भाई, तो इससे बना ब्रदरहुड, भाईचारा। फादर यानी पिता, तो इससे बना फादरहुड। मैन यानी आदमी, तो इससे बना मैनहुड। चलिए और देखते हैं वर्ड्स। वुमन, तो इससे बना वुमनहुड यानी स्त्रीत्व। चाइल्ड यानी बच्चा, तो इससे बना चाइल्डहुड यानी बचपन। कैप्टन यानी कप्तान, इससे बना कैप्टनशिप यानी कप्तानी। फ्रेंड यानी मित्र, इससे बना फ्रेंडशिप यानी मित्रता। आर्चर यानी धनुष चलाने वाला, तो इससे बना आर्चरी। तो इस तरीके से आप नाउन टू नाउन वर्ब बना सकते हैं। यहाँ पर क्या होगा कि एक वर्ड होगा नाउन और उससे ही बनने वाला दूसरा वर्ड होगा, उसमें कुछ और वर्ड्स हैं जो देखते हैं। जैसे लीडर यानी नेता, तो इससे बनेगा लीडरशिप यानी नेतृत्व। लेक्चर यानी व्याख्या, इससे बनेगा लेक्चरशिप यानी व्याख्यान। मेंबर यानी सदस्य, तो इससे बना मेंबरशिप। ऑनर स्वामी, इससे बनेगा ऑनरशिप यानी कि स्वामित्व। पार्टनर यानी साथी, पार्टनरशिप साझेदार। चलिए कुछ और वर्ड देखते हैं।
मार्टिर यानी शहीद, मैट्रिडम यानी शहादत। सेल्समैन यानी कि विक्रेता, सेल्समैनशिप यानी बेचने का कार्य। रीडर यानी पाठक, रीडरशिप यानी पाठकगण। स्पोर्ट्समैन यानी खिलाड़ी, स्पोर्ट्समैनशिप यानी कि खिलाड़ी भावना। आर्किटेक्ट यानी वास्तुकार, आर्किटेक्चर यानी कि वास्तुकला। चलिए कुछ और वर्ड देख लेते हैं। कैंडिडेट यानी उम्मीदवार, कैंडिडेचर यानी कि उम्मीदवारी। इंजीनियर अभियांत्रिक, इंजीनियरिंग अभियांत्रिकी। जर्नलिस्ट यानी पत्रकार, जर्नलिज्म यानी पत्रकारिता। किंग राजा, किंगडम राज्य। मेयर महापौर, मेयरल्टी महापौर पद। रॉबर लुटेरा, रॉबरी लूट। मिडवाइफ दाई, मिडवाइफरी दाई का काम। सर्वेंट नौकर, सर्विस नौकरी। थीप चोर, थीफ्ट चोरी होना। रॉन्ग डूअर गुनहगार, रॉन्ग डूइंग अधर्म या गलत काम। मार्क्समैन निशानेबाज, मार्क्समैनशिप निशानेबाजी। माउंटेनियर पर्वतरोही, माउंटेनियरिंग यानी पर्वतारोहण। आज का हमारा फर्स्ट वर्ड है लेंथ। ये एक नाउन है और इससे हमें वर्ब बनानी है। लेंथ का मतलब होता है लंबाई और इससे हमारी वर्ब बनेगी लेंथन यानी कि लंबा करना। दूसरा वर्ड है स्ट्रेंथ यानी कि शक्ति, तो इससे हमारी वर्ब बनेगी स्ट्रेंथन यानी कि मजबूत बनाना। थ्रिट, थ्रिट का मतलब होता है धमकी, तो इससे हमारी वर्ब बनेगी थ्रिटन यानी कि धमकाना। ब्यूटी यानी सुंदरता, तो इससे हमारी वर्ब बनेगी ब्यूटीफाई यानी सुशोभित करना। हॉस्पिटल, हॉस्पिटल भी हमारी एक, हमारा एक नाउन है, तो इससे हमारी वर्ब बनेगी हॉस्पिटलाइज यानी अस्पताल में दाखिल करना। जेपर्डरी यानी कि खतरा, तो इससे हमारी वर्ब बनेगी जेपर्डाइज यानी कि खतरे में डालना। प्रेशर यानी दबाव, और इससे हमारी वर्ब बनेगी प्रेशराइज यानी दबाव में डालना। स्क्रूटनी यानी कि जांच, तो इससे हमारी वर्ब बनेगी स्क्रूटनीनाइज यानी कि जांच करना। यहाँ पर एक चीज़ मैं बता दूं कि जो ये स्पेलिंग आ रही है, जो वर्ब बन रही है, इनके लास्ट में आई जेड ई आ रहा है। यहाँ पर आप I S E ये भी लिख सकते हैं, दोनों सही है, आप दोनों में से किसी का भी यूज़ कर सकते हैं। चलिए देखते हैं आगे।
टेरर, टेरर का मतलब होता है आतंक, तो इससे हमारी जो वर्ब बनेगी वो है टेरराइज यानी आतंकित करना। विक्टम यानी शिकार, तो इससे हमारी वर्ब बनेगी विक्टमाइज यानी यातनाएं। डेंजर, डेंजर का मतलब होता है खतरा, सब जानते हैं। एंडेंजर यानी कि जोखिम में डालना, एंडेंजर, यहाँ पर ई एन लगा के हम इसका वर्ब बनाएंगे। चलिए अगला देखते हैं स्लेव यानी गुलाम, तो इससे हमारी वर्ब बनेगी एंस्लेव यानी दास बनाना, गुलाम बनाना। अगली है थ्रोन यानी सिंहासन, तो इससे हमारी वर्ब बनेगी एंथ्रोन यानी कि सिंहासन पर बैठाना। टूम यानी कि मकबरा या कब्र, ये बोलते हैं हम इसको टूम, मकबरा या कब्र, तो इससे हमारी वर्ब बनेगी एंटूम यानी कि दफन करना। काफ यानी बछड़ा, अब इसकी वर्ब क्या बनेगी? कौ यानी कि बियाना, जैसे बछड़ा जन्म लेता है तो उसे हम क्या बोलते हैं? बियाना। ब्रेथ यानी कि सांस, तो इससे हमारी वर्ब बनेगी ब्रीथ यानी सांस लेना। चलिए लास्ट एंड फाइनल एक और हमारा नाउन देख लेते हैं, उससे कौन सी वर्ब बनती है? स्लाइवा। इसका जो प्रोनाउंसिएशन होता है वो देखिए, स्लाइवा, इसका मतलब होता है लार, जो मुंह में बनती है उसे हम लार बोलते हैं। तो इससे हमारी वर्ब बनेगी स्लाइवेट यानी कि लार निकालना। First रूल है, इन संज्ञाओं का विशेषण संज्ञा के अंतिम सी अथवा सी वाई को टी में बदलकर होता है। मतलब कि जिन संज्ञाओं के लास्ट में, जिन नाउन के लास्ट में सी या सी वाई आता है उसको हम एडजेक्टिव बनाने के लिए टी लगाते हैं। जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल है हमारे पास अबेंडेंस यानी कि प्रचुरता, तो इसका एडजेक्टिव बनेगा अबेडेंट यानी कि प्रचुर। अगला है कॉन्फिडेंस यानी आत्मविश्वास, तो इससे हमारा वर्ड बनेगा, एडजेक्टिव बनेगा कॉन्फिडेंट यानी कि विश्वास या विश्वासी। अगला है हमारा कन्वीनियंस यानी कि सुविधा, तो इससे हमारा वर्ड बनेगा कन्वीनियंट यानी कि सुविधाजनक। अगला है हमारा डिफायंस यानी कि अवज्ञा, यानी कि बात नहीं मानना, तो डिफाइंट यानी कि अवज्ञापूर्ण, अवज्ञाकारी। चलिए अगले वर्ड्स देखते हैं इससे जुड़े हुए ही। इम्पोर्टेंस यानी कि महत्व, तो इससे हमारा वर्ड बनेगा इम्पोर्टेंट यानी जरूरी। इग्नोरेंस यानी अज्ञान, इग्नोरेंट यानी अनजान। अगला वर्ड है हमारा यहाँ पर है नेगल नेग्लिजेंस यानी कि लापरवाही, नेग्लिजेंस यानी कि लापरवाही, तो इससे हमारा वर्ड बनेगा नेग्लिजेंट यानी लापरवाह। अगला है रेपेटेंस यानी कि पछतावा, तो रिपिटेंट यानी कि पश्चाताप। अगला है एब्सेंस यानी अनु अनुपस्थिति, एब्सेंट यानी अनुपस्थित। चलिए अब हम देखते हैं जिन वर्ड्स के लास्ट में सी वाई आ रहा है उसको भी हम एडजेक्टिव बनाने के लिए टी लगाएंगे। जैसे कॉन्सिस्टेंसी यानी कि स्थिरता, तो इससे हमारा वर्ड बनेगा कॉन्सिस्टेंट यानी स्थिर। एफिशिएंसी यानी दक्षता, तो इससे हमारा वर्ड बनेगा एफिशिएंट। फ्लुएंसी यानी कि प्रवाह, तो इससे हमारा वर्ड बनेगा फ्लुएंट यानी कि धारा प्रवाह। अगला वर्ड है हमारा प्रोफिशिएंसी यानी कि प्रोफिशिएंसी का मतलब होता है निपुणता, तो इससे हमारा वर्ड बनेगा प्रोफिशेंट यानी कि निपुण। अगला वर्ड है ट्रांसपेरेंसी यानी कि पारदर्शिता, तो इससे वर्ड बनेगा एडजेक्टिव बनेगा ट्रांसपेरेंट यानी पारदर्शी। तो ये था हमारा रूल नंबर फर्स्ट। अब हम देखते हैं rule number second. Rule number second है निम्न संज्ञाओं का विशेषण बनाते समय ए सी वाई का ए टी ई हो जाता है। मतलब कि जिन नाउन के लास्ट में क्या आ रहा हो, ए सी वाई आ रहा हो, तो उनका क्या हो जाएगा, ए टी ई हो जाएगा एडजेक्टिव बनाते टाइम। तो चलिए ऐसे वर्ड्स देख लेते हैं। एक्यूरेसी यानी कि यथार्थता, एक्यूरेट यानी ठीक ठाक, इसका ये एडजेक्टिव बनेगा। लिटरेसी यानी कि साक्षरता, लिट, लिटरेट यानी कि साक्षर। अगला वर्ड है हमारा ऑप्सिटेंसी यानी कि जिद्द, तो इससे हमारा वर्ड बनेगा ऑप्सिनेट, ऑप्सिनेट यानी कि जिद्दी या हटी। तो ये था हमारा रूल नंबर सेकंड। अब हम देखते हैं रूल नंबर थर्ड। निम्न संज्ञाओं का विशेषण एल यह सफिक्स लगाकर होता है। तो इनमें क्या होगा कि हम इन जो ये नाउन होंगे उनका जो हमें एडजेक्टिव बनाना है वो हम एल लगाकर बनाएंगे। तो चलिए देखते हैं ऐसे एग्जाम्पल। जैसे सेंटर, इसका मतलब केंद्र, तो इससे हमारा वर्ड बनेगा सेंट्रल। क्लर्क यानी कि लिपिक, तो क्लरिक यानी कि लिपिक संबंधित। कॉस्ट यानी कि तट, तो कोस्टल यानी कि तटीय। कॉन्टिनेंट यानी कि महाद्वीप, कॉन्टिनेंटल यानी कि महाद्वीपीय। एजुकेशन शिक्षा, एजुकेशनल यानी कि शिक्षात्मक, ये इसका एडजेक्टिव बनेगा। तो अब हम देखते हैं हमारा rule number four. Rule number four है निम्न संज्ञाओं का विशेषण हम वाई लगाकर बनाते हैं। यहाँ पर हम ये सारे एडजेक्टिव बनाने के ही रूल बता रहा हूँ मैं, नाउन से एडजेक्टिव कैसे बनाते हैं। ये तरह तरह के रूल हैं, हम किस तरह से एडजेक्टिव बना सकते हैं नाउन का, तो हर तरह का रूल हम इसमें डिस्कस कर रहे हैं। तो चलिए देखते हैं इसका एग्जाम्पल वाई लगाकर कैसे बनाएंगे। हमारा वर्ड है बॉग यानी कि दलदल, तो इससे हमारा वर्ड बनेगा बॉगी यानी कि दलदली। फोग यानी कोहरा, फॉगी धूमिल। नॉट यानी गांठ, नॉटी यानी कि गांठदार। बॉन यानी हड्डी, बॉन यानी कि हड्डीदार।
इस तरीके से ये वर्ड बनेंगे। चलिए कुछ और वर्ड देख लेते हैं। हेयर यानी बाल, तो हेयर यानी कि बालदार, बालों से भरा हुआ, इस तरीके से बोल सकते हैं आप, या बहुत ज़्यादा बाल वाला। मिल्क, मिल्की, दूध सा। ऑयल, ऑयली, तेल सा। साल्ट, साल्टी यानी नमकीन। वेट तो वेटी यानी कि भारी। थ्रस्ट यानी प्यासा और थ्रस्टी यानी प्यास, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं हमारा rule number six. Rule number six क्या है? निम्न संज्ञाओं के विशेषण आई सी अथवा आई सी ए एल ये सफिक्स लगाकर बनाते हैं हम। इसके लास्ट में हम कौन से सफिक्स लगाएंगे? आई सी और आई सी ए एल ये सफिक्स लगाकर हम इनको बनाएंगे। तो चलिए बनाते हैं अल्फ़ाबेट। अल्फ़ाबेट का मतलब होता है वर्णमाला, तो इससे हमारा वर्ड बनेगा अल्फ़ाबेटिक यानी कि वर्णानुक्रम, इस तरीके से बनेगा। चलिए क्लाइमेट यानी जलवायु, क्लाइमेटिक यानी कि जलवायु संबंधित। आटम यानी कि परमाणु, आटमिक यानी कि परमाणु संबंधित। बाइबल तो बाइबल, बाइबलिकल यानी कि बाइबल का यानी बाइबल से संबंधित। ज्योमेट्री यानी कि ज्यामितीय, ज्योमेट्रिक यानी कि ज्यामितिक। मेटल यानी धातु, मेटलिक यानी कि धातु का या धातु से संबंधित या धातु से जुड़ा हुआ। चलिए rule number seven, rule number seven में हमें हम क्या करेंगे कि नाउन का जो हमें एडजेक्टिव बनाना है हम O U S, O U S लगाकर बनाएंगे। तो चलिए बनाते हैं। एडवांटेज यानी कि फ़ायदा, एडवांटेजस यानी कि लाभदायक। डेंजर यानी कि खतरा, डेंजरस यानी कि खतरनाक। ग्लोरी यानी महिमा, ग्लोरियस यानी कि यशस्वी। इस तरीके से बनेंगे। मैं फटाफट फटाफट बता रहा हूँ आपको, ज़्यादा टाइम न लूँगा वीडियो में। ग्रेस यानी कृपा, ग्रेसियस यानी कि विनती। जॉय यानी हर्ष, जॉयस यानी कि आनंदित। मिसचेफ यानी नुकसान, मिसचेवियस यानी कि दुष्ट। पिटी यानी दया, पिटियस यानी कि दयनीय। पॉइजन यानी जहर, पॉइजनस यानी कि विषैला। Rule number eight, rule number eight है निम्न संज्ञाओं का विशेषण हम एफ यू एल या एल ई डबल एस ये सफिक्स लगाकर बनाते हैं। फुल और लेस लगाकर हम इनका नाउन से एडजेक्टिव बनाते हैं। तो चलिए वो वर्ड देख लेते हैं। कलर यानी रंग होता है, कलरफुल रंगीन। जॉय यानी कि हर्ष, जॉयफुल यानी कि आनंदपूर्ण। मीनिंग यानी अर्थ, मीनिंगफुल यानी सार्थक। पीस यानी शांति, पीसफुल यानी शांतिपूर्ण। अगला है कैरेक्टर, तो यहाँ पर हम लेस लगाकर बनाएंगे, कैरेक्टरलेस यानी चरित्रहीन। कलर तो कलर का रंग होता है, कलरलेस यानी कि बेरंग। होम, होमलेस यानी बेघर। जॉब, जॉबलेस बेरोजगार।
चलिए रूल नंबर नाइन है, निम्न संज्ञाओं का विशेषण हम ईडी सफिक्स लगाकर बनाते हैं, मतलब कि ईडी लगाकर हम नाउन से एडजेक्टिव बनाएंगे। तो चलिए देखते हैं। बियर्ड यानी कि दाढ़ी, बियर्डेड यानी कि दाढ़ी वाला, प्रिंसिपल यानी कि सिद्धांत, प्रिंसिपल्ड यानी कि सैद्धांतिक, टैलेंट यानी प्रतिभा, टैलेंटेड यानी कि प्रतिभावान, टर्बन यानी कि पगड़ी, टर्बन यानी कि पगड़ी वाला, इस तरीके से। चलिए रूल नंबर दसवां देखते हैं। आज का ये फाइनल रूल है। निम्न संज्ञाओं का विशेषण हम एल वाई ये सफिक्स लगाकर बनाते हैं। जैसे एग्जाम्पल है आपके सामने फादर, तो हम बोलेंगे जैसे पिता के जैसा, तो उसके लिए हम बोलेंगे यहाँ पर फादरली यानी कि पिता के जैसा। इस तरह से मदर यानी कि माँ, तो मदरली। फ्रेंड फ्रेंडली यानी कि मित्र के जैसा। घोस्ट यानी भूत, तो घोस्टली यानी कि भूत के जैसा। प्रिंस यानी कि राजकुमार, तो प्रिंसली यानी राजकुमार जैसा। तो इसमें हम एक ही रूल समझने वाले हैं, वो रूल क्या है चलो देखते हैं। वर्ब से एडजेक्टिव बनाने के लिए हम एबल, एबल, ईडी और आईएनजी इन सफिक्स को जोड़ते हैं। हम इन चार सफिक्स को जोड़कर वर्ब से एडजेक्टिव बनाते हैं। ये चार ही हैं और ये एक ही रूल है वर्ब से एडजेक्टिव बनाने का। तो चलिए बनाते हैं वर्ब से एडजेक्टिव। जैसे यहाँ पर हमारा वर्ड है ब्रेक, ये क्या है, एक वर्ब है, इसका मतलब होता है टूटना। तो इससे हमारा जो एडजेक्टिव बनेगा वो होगा ब्रेकेबल, यानी कि तोड़ने योग्य, तोड़ने जैसा या तोड़ने लायक। एबल का यहाँ पर इस एबल सफिक्स का मीनिंग होता है तोड़ जैसा, के योग्य, के लायक, ये मतलब होता है यहाँ पर। तो चलिए अगला वर्ड देखते हैं, चेंज यानी बदलना, चेंजेबल। आपको आ ही रहा होगा समझ में, यानी कि बदलने योग्य, बदलने जैसा या बदलने लायक। अटेन यानी प्राप्त करना, अटेनेबल। रीड, रीडेबल। अंडरस्टैंड समझना, अंडरस्टैंडेबल। कमेंड यानी कि प्रशंसा, कमेंडेबल। कंपेयर तुलना करना, कंपेरेबल। इस तरीके से बनेंगे। कंप्रेस यानी दबाना, कंप्रेसेबल। कन्वर्ट रूपांतरित करना, कन्वर्टेबल। डिसर्न यानी विचार करना, डिसर्नेबल। टॉलरेट यानी सहन करना, टॉलरेबल। वेनरेट यानी कि सम्मान करना, वेनरेबल। इमिटेट यानी नकल करना, इमिटेबल। इस तरीके से यहाँ पर एक चीज़ खास है इन तीन वर्ड्स में कि इनके लास्ट में क्या आ रहा है, A T E, A T E. ये भी ध्यान रखिए कि जिन वर्ड्स के लास्ट में ए टी ई आए उनके लिए हम एबल का ही यूज़ करेंगे, ठीक है ना।
चलिए अब हम देखेंगे कि हमारे जो वर्ब है उसका हमको एडजेक्टिव बनाना है, वो क्या लगाकर बनाना है, आईएनजी और ईडी, ये दोनों वर्ड्स लगाकर बनाना है। तो चलिए हमारी जो पहली वर्ब है वो है प्लेज। इसका मतलब होता है आनंदित करना, प्लेज। एक और प्लीज का मतलब होता है कृपया, पर यहाँ पर जो ये हमारी वर्ब है वो नाउन होता है और ये यहाँ पर वर्ब है, ठीक है ना, आनंदित करना मतलब होता है इसका। तो इसको हम आईएनजी और ईडी लगाकर बनाएंगे। तो यहाँ पर हमारे दोनों वर्ड्स तैयार हैं, बने हुए हैं। जैसे प्लेजिंग यानी खुश करने वाला, प्लेज्ड यानी खुश, ये दोनों अलग अलग मीनिंग होते हैं दोनों के, एडजेक्टिव बनाते हैं जब हम। अगला वर्ड है हमारा कनेक्ट। कनेक्ट का मतलब होता है जोड़ना। तो यहाँ पर हम बनाएंगे कनेक्टिंग और कनेक्टेड, यानी कि जोड़ने वाला और जुड़ा हुआ, इस तरीके से मीनिंग निकलते हैं ईडी और आईएनजी जब हम लगाते हैं। चलिए अब हम इनकी प्रैक्टिस कर लेते हैं। हमने देख लिया कि आईएनजी और ईडी लगाकर हम एडजेक्टिव बनाते हैं वर्ब में। चलिए एडवांस यानी प्रगति करना, एडवांस्ड प्रगतिशील, आर्म यानी सशस्त्र करना, आर्म्ड यानी सशस्त्र, ऑथराइज यानी अधिकार देना, ऑथराइज यानी अधिकृत, सिविलाइज यानी सभ्य बनाना, सिविलाइज्ड यानी सभ्य, डेकोरेट डेकोरेटेड यानी सजाना, डेकोरेट का मतलब सजाना, डेकोरेटेड यानी सजा हुआ, ड्राई यानी सुखाना, ड्राइड यानी सूखा, मैरी यानी शादी करना, मैरिड यानी विवाहित, थ्राइव यानी कामयाब होना, तो यहाँ पर हम आईएनजी लगाकर बनाएंगे। संपन्न, इसका मतलब होता है अगर हम आईएनजी थ्राइविंग यानी कि संपन्न, स्पार्कल यानी चमकना और स्पार्कलिंग यानी कि चमकदार, डिस्टर्ब यानी बाधा डालना, डिस्टर्बिंग यानी बाधा डालने वाला, डिस्ट्रेस यानी कि सताना, डिस्ट्रेसिंग यानी कि सताने वाला, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इसमें हम एक रूल देखेंगे जो हमें वर्ब से नाउन बनाना है उसके लिए। क्रिया जिसे हम वर्ब बोलते हैं से संज्ञा जिसे हम नाउन बोलते हैं English में। बनाते समय क्रिया को I O N, A T I O N, M E N T, A L, A G E, A N C E, E N C E, I N G, ये सब प्रत्यय जिन्हें हम English में सफिक्स बोलते हैं लगाए जाते हैं। इनको लगाने पर शब्द के अर्थ में परिवर्तन आ जाता है। ये सब लगाकर हम वर्ब से नाउन बनाएंगे और जब हम वर्ब से नाउन बनाएंगे तो कुछ वर्ड्स ऐसे होंगे वर्ब वाले पार्ट में जिनको हमको हटाना भी पड़ेगा और नाउन बनाने के लिए। और जो हमारा नाउन वाला पार्ट होगा उसका मीनिंग जो वर्ब वाले पार्ट से है उससे थोड़ा मिलता जुलता होगा या हट के भी हो सकता है। तो चलिए एक एक करके देखते हैं। अब First पे हम एम ई एन टी ये लगाकर हम वर्ब से नाउन बनाने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। एडवांस यानी उन्नति करना, एडवांसमेंट यानी उन्नति, एम्यूज यानी मनोरंजन करना, एम्यूजमेंट यानी मनोरंजन, अनाउंस यानी घोषणा करना, अनाउंसमेंट यानी घोषणा, अपॉइंट यानी नियुक्ति करना और अपॉइंटमेंट यानी नियुक्ति, मेजर यानी मापना और मेजरमेंट यानी माप।
दूसरा है ए एन सी और ई एन सी लगाकर हम जो हमारा वर्ब वाला पार्ट है उससे हम नाउन बनाने वाले हैं। अपीयर यानी दिखाई पड़ना, अपीयरेंस यानी दर्शन, असिस्ट यानी कि सहायता करना और असिस्टेंस यानी सहायता, अवॉइड यानी टालना और अवॉइडेंस यानी टालम टोल, रेसिस्ट यानी प्रतिरोध करना और रेसिस्टेंस यानी प्रतिरोध, अटेंड यानी उपस्थित होना और अटेंडेंस यानी उपस्थित। तीसरा है एल लगाकर हमको वर्ब से नाउन बनाना है। अप्रूव यानी स्वीकृति देना, अप्रूवल यानी स्वीकृति, बेरी यानी दफनाना और बेरियल यानी कि दफन, डिनाई यानी अस्वीकार करना और डिनाइल यानी कि अस्वीकार, रिफ्यूज यानी इनकार करना, रिफ्यूजल इनकार, रिवाइव पुनर्जीवित करना और रिवाइवल यानी कि पुनर्जीवित। फोर्थ नंबर पे है आई ओ एन लगाकर हमें वर्ब से नाउन बनाना है। एक्ट यानी कार्य करना और एक्शन यानी कार्य, अडोप्ट यानी कि अपनाना और अडॉप्शन यानी दत्तक ग्रहण, कलेक्ट यानी इकट्ठा करना और कलेक्शन यानी संग्रह, करेक्ट यानी ठीक करना और करेक्शन यानी भूल सुधार, रिजेक्ट यानी अस्वीकार करना और रिजेक्शन यानी अस्वीकृति। पांचवें नंबर पे है जो हमारा वर्ब वाला पार्ट होगा उसमें हमको ई हटाकर वहां पर ए टी आई ओ एन ये लगाना है, इससे हमारा नाउन वाला पार्ट बनेगा। तो चलिए बनाते हैं। एक्यूज यानी दोषारोपण करना और एक्यूजेशन यानी कि दोषारोपण, एग्जामिन यानी जांच करना और एग्जामिनेशन यानी कि जांच, कंपाइल यानी संकलन करना और कंपाइलेशन यानी कि संकलन, डिक्लेयर यानी घोषणा करना और डिक्लेरेशन यानी कि घोषित, इनवाइट यानी आमंत्रित करना और इनविटेशन यानी आमंत्रण। सिक्स नंबर पे है डी हटाकर हमको एस आई ओ एन ये लगाना है हमारे नाउन वाले पार्ट में। कंक्लूड यानी निष्कर्ष निकालना और कंक्लूजन यानी निष्कर्ष, डिसाइड यानी निर्णय करना और डिसीजन यानी निर्णय, डिवाइड यानी विभाजित करना और डिवीजन यानी विभाजित, इवेड यानी कि बचाना और इवेजन यानी टालम टोल, एक्सप्लोड यानी विस्फोट करना और एक्सप्लोजन यानी विस्फोट। सातवें नंबर पे है ए जी ई को जोड़ना। इसको हम एज नहीं बोलेंगे क्योंकि ये हमारा सफिक्स है, इसको हमको जोड़ना है, तो इसको जोड़ेंगे हम वर्ब में। ब्रेक यानी तोड़ना, ब्रेकेज यानी तोड़फोड़, मैरी यानी विवाह करना और मैरिज यानी विवाह, वेस्ट यानी अपव्यय करना और वेस्टेज यानी अपव्यय, मिसकैरी यानी कि गर्भपात करना और मिसकैरेज यानी गर्भपात। आठवें नंबर पे है वाई को हटाकर हमको आई सी ए टी आई ओ एन ये लगाना है। चलिए बनाएं। अप्लाई यानी लागू करना और एप्लीकेशन यानी आवेदन, मल्टीप्लाई यानी गुणा करना और मल्टीप्लिकेशन यानी गुणन, सर्टिफाई यानी प्रमाणित करना और सर्टिफिकेशन यानी प्रमाणीकरण, मॉडिफाई यानी संशोधित करना और मॉडिफिकेशन यानी संशोधन, आइडेंटिफाई यानी पहचान करना और आइडेंटिफिकेशन पहचान।
नौवे नंबर पे है आईएनजी जोड़कर हम वर्ब वाले पार्ट से नाउन बनाएंगे। बिगिन यानी आरंभ करना और बिगिनिंग यानी आरंभ, चीट यानी धोखा देना और चीटिंग यानी धोखा, मीट यानी मिलना और मीटिंग यानी मुलाकात, फाइट यानी लड़ना और फाइटिंग यानी लड़ाई। तो यहाँ तक हमने नौ रूल देखे सारे जिनसे हम वर्ब से नाउन बना सकते थे, और उनके अलावा भी कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जिनमें वो सारे रूल काम नहीं करेंगे। उनके अलावा ये सारे वर्ड्स यहाँ पर आपको दिख रहे हैं जिनमें हमने वे सारे जो रूल बताए थे मैंने अभी, उनका इन पर अप्लाई नहीं होगा। उनके अलावा भी वर्ड्स होते हैं। क्लोज यानी बंद करना होता है तो इससे हमारा क्लोजर बनता है जिसका मतलब होता है समाप्ति। एंटर यानी प्रवेश करना, तो यहाँ पर हम वाई लगाकर जो वर्ब से नाउन बना रहे हैं, एंट्री यानी प्रवेश। कंप्लेन यानी शिकायत करना और कंप्लेंट यानी शिकायत। इंक्वायर यानी पूछताछ करना और इंक्वायरी यानी पूछताछ। हेट यानी नफरत करना और हेटेड यानी नफरत। फ्री यानी मुक्त करना और फ्रीडम यानी मुक्त। यहाँ पर स्पेलिंग मिस्टेक हो गई Hindi में, मुक्त करना था यहाँ पर जो मुख्यत हो गया, आप करेक्ट कर लेना। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट के। इसमें फर्स्ट रूल है हमारा निम्न विशेषणों यानी एडजेक्टिव को नाउन यानी संज्ञा बनाने के लिए हम एन ई डबल एस ये सफिक्स या प्रत्यय जोड़ते हैं। तो चलिए बनाते हैं। गुड यानी अच्छा, गुडनेस यानी अच्छाई, अवेयर यानी अवगत, अवेयरनेस यानी जागरूकता, लाइक यानी पसंद और लाइकनेस यानी समानता, अगली यानी कुरूप और अगलीनेस यानी कुरूपता। तो यहाँ पर आपने देखा जब हम एडजेक्टिव से नाउन बनाते हैं तो उसमें एन ई डबल एस ये तो जोड़ते हैं और जो हमारा मीनिंग वाला पार्ट है उसमें भी थोड़ा चेंज आता है, ये भी देख लीजिए आप। रूल नंबर सेकंड है हमारा निम्न विशेषणों यानी एडजेक्टिव का नाउन यानी संज्ञा बनाने के लिए I T Y ये प्रत्यय या सफिक्स हम जोड़ते हैं। चलिए बनाते हैं इसको भी। रियल यानी असली, रियलिटी यानी वास्तविकता, एक्चुअल यानी वास्तविक और एक्चुअलिटी यानी सत्यता, ब्रिटल यानी क्रूर और ब्रिटलिटी यानी कि निर्दयता, रेगुलर यानी नियमित और रेगुलरिटी यानी नियमितता। अगला जो रूल है वो उसी से मिलता जुलता है जो हमारा सेकंड रूल है उससे ही। निम्न विशेषणों यानी एडजेक्टिव का जब हम नाउन बनाते हैं तो I T Y ये प्रत्यय जोड़ते हैं। बट इसमें एक सिचुएशन आ जाती है कि जो हमारा वर्ड रहेगा, एडजेक्टिव वर्ड रहेगा, उसमें क्या होगा कि लास्ट वाला जो लेटर रहेगा वो ई रहेगा। जैसे कि यहाँ पर आपने सारे जो चार एग्जाम्पल है उनमें देख लीजिए ई लास्ट में आ रहा है। तो चलिए बनाते हैं। इनसे यानी कि पागल और इंसेनिटी यानी कि पागलपन, रेयर यानी दुर्लभ और रेयरिटी यानी कि दुर्लभता, प्योर यानी शुद्ध और प्योरिटी यानी शुद्धता, सेंसिटिव यानी संवेदनशील और सेंसिटिविटी यानी कि संवेदनशीलता। अगला रूल है हमारा निम्न विशेषणों का नाउन बनाने के लिए I B I L I T Y ये प्रत्यय या हम सफिक्स जोड़ते हैं। और इसमें एक और बात है कि जब हम ये I B I L I T Y ये जोड़ेंगे तो जो हमारा एडजेक्टिव वाला पार्ट रहेगा उसमें हमको एबल दिखेगा लास्ट में। चलिए बनाते हैं। एबल यानी योग्य, तो इसमें तो ये एबल आ ही रहा था, ये तो इसमें वर्ड एबल आ ही रहा था, बट जो अगले वर्ड हैं उनमें लास्ट में आएगा। इसका बनेगा एबिलिटी यानी योग्यता। कैपेबल, तो इसके लास्ट में हमको एबल दिख रहा है यानी सक्षम। कैपेबिलिटी यानी क्षमता। एलिजिबल यानी योग्य और एलिजिबिलिटी यानी पात्रता। पॉसिबल यानी मुमकिन और पॉसिबिलिटी यानी संभावना। अगला रूल है हमारा निम्न एडजेक्टिव का नाउन बनाने के लिए टी वाई ये प्रत्यय हम जोड़ते हैं, ये सफिक्स हम जोड़ते हैं। चलिए बनाते हैं। इसमें कोई जो एडजेक्टिव वाला पार्ट है उसमें कोई रूल लागू नहीं होता है, सिर्फ हमको टी वाई जोड़कर हमको यहाँ पर एडजेक्टिव से नाउन बनाना है। तो चलिए बनाते हैं। सेफ यानी सुरक्षित, सेफ्टी यानी सुरक्षा, नोवल यानी उपन्यास और नॉवल्टी यानी नवीनता, क्रूअल यानी कि निर्दय और क्रुएलिटी यानी कि निर्दयता, सर्टेन यानी निश्चित और सर्टेनिटी यानी निश्चितता। तो यहाँ तक हमने सारे रूल देखे और अब इन रूल के अलावा भी कुछ ऐसे वर्ड होते हैं जिनमें रूल काम नहीं होते पर ये बनते हैं। इनमें आपको लास्ट में जो वर्ड आ रहे हैं वो एक बार मैं आपको रिवाइज करा देता हूं। यहाँ तक हमने जो सारे रूल देखे हैं वो तो एक तरफ थे और उनके अलावा भी कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जो कि हम adjective to noun बनाते हैं। ब्रॉड यानी चौड़ा और ब्रेड्थ यानी कि चौड़ाई, वार्म यानी गर्म और वार्म यानी कि गर्म जोशी, डीप यानी गहरा और डीप यानी कि गहराई, ब्रीफ यानी संक्षिप्त करना और ब्रेविटी यानी कि संक्षिप्तता, गैलेंट यानी कि वीर और गैलेंट्री यानी कि शौर्य, कावर्ड यानी कायर और कावर्डेसी यानी कि कायरता, सुप्रीम यानी सर्वोच्च और सुप्रीमेसी यानी कि सर्वोच्चता। तो यहाँ पर जो रेड कलर में वर्ड हो रहे हैं ये इनमें लास्ट में जुड़ रहे हैं और कुछ वर्ड्स में कुछ वर्ड्स की कमी हो रही है, जब जाके जैसे डीप है तो यहाँ पर एक ई कम कर दिया हमने, ऐसा भी होता है। तो यहाँ तक हमने सारे पहले तो रूल समझ लिए और उनके अलावा भी कुछ ऐसे वर्ड्स थे जिनका हम adjective to noun जब बनाते हैं तो उनमें ये सब चेंजेस होते हैं।
तो इस वीडियो के अंदर हम एडजेक्टिव से वर्ब बनाना सीखने वाले हैं। तो मैं आपको एडजेक्टिव और वर्ब के बारे में थोड़ी जानकारी दे दूं। एडजेक्टिव क्या होते हैं? जो नाउन और प्रोनाउन की क्वालिटी को बताते हैं। और वर्ब तो आप जानते ही हैं, कोई भी एक्शन को हम वर्ब के अंदर लेते हैं। तो चलिए आज का ये वीडियो लेक्चर शुरू करते हैं। अगर आप हमारे इस YouTube channel classmate Nitesh पर नए हैं और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हम इसी तरीके की एजुकेशन वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं English से रिलेटेड। तो चलिए शुरू करते हैं। आपको एडजेक्टिव से वर्ब बनाना है इस वीडियो के अंदर, तो उसके लिए हम सिर्फ एक रूल ध्यान रखना है हमको। हम विशेषण की क्रिया बनाने के लिए E N, I S E और I F E लगाते हैं। यानी कि जब हम एडजेक्टिव से वर्ब बनाते हैं तो वहां पर कुछ चेंजेस होते हैं वर्ड में, तो हम क्या लगाते हैं उनके लिए? ई एन या I S E या I F E, इन तीनों में से किसी एक का यूज करते हैं। वो आपको आगे एग्जाम्पल से समझ में आ जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं एग्जाम्पल भी। सबसे पहले है ब्लैक। ये एक एडजेक्टिव है। ब्लैक का मतलब होता है काला, यानी कि वो एडजेक्टिव तो वही होता है जो अपनी विशेषता बताता है। तो यहाँ पर ये काला अपनी विशेषता बता रहा है। तो चलिए इससे एक वर्ब क्या बनेगी? ब्लैकन, यानी कि काला होना या करना। अगला वर्ड है ब्राइट। ब्राइट का मतलब होता है उज्जवल, और इससे हमारी वर्ब बनेगी ब्राइटन, यानी उज्जवल होना या करना। ब्रॉड यानी चौड़ा, और ब्रॉडन यानी चौड़ा होना, चौड़ा करना, ये वर्ब बनी इससे। डीप यानी गहरा, और डीपन यानी गहरा होना या करना। फैट यानी मोटा, और फैटन यानी मोटा करना। अगला वर्ड है हमारा फ्लैट यानी चपटा, और फ्लैटन यानी चपटा करना। फ्रेश यानी ताजा, और फ्रेशन यानी ताजा होना या करना। हार्ड यानी मुश्किल, हार्डन यानी मुश्किल होना या करना। लेस कम, और लेसन यानी कम होना या करना। लूज यानी ढीला, और लूजन यानी ढीला होना या करना। अगला वर्ड है रेड। यह भी एक एडजेक्टिव है और इससे हमारी वर्ब बनेगी रेडन यानी लाल करना या होना। राइप यानी पका हुआ, और राइपन यानी पकाना या पकना। सैड उदास, सैडन यानी उदास कर देना। शॉर्ट यानी छोटा, और शॉर्टन यानी कि छोटा करना या होना। स्ट्रेट सीधा, और स्ट्रेटन यानी सीधा करना या होना। अगला वर्ड है हमारा स्वीट यानी मीठा, और स्वीटन यानी मीठा करना या होना। टाइट यानी कसा हुआ, और टाइटन यानी कसना। वीक कमजोर, और वीकन यानी कि कमजोर करना या होना। एवल यानी योग्य, और एनेबल यानी कि योग्य करना या होना। फीबल यानी कि दुर्लभ, और एनफीबल यानी कि दुर्लभ करना या होना।
अगला वर्ड है लार्ज। लार्ज भी एक एडजेक्टिव है। लार्ज का मतलब होता है बड़ा और एनलार्ज यानी कि बड़ा करना या होना। रिच धनी या अमीर और एनरिच यानी अमीर बनाना। सिंपल यानी सरल और सिंप्लीफाई। तो यहाँ पर हमने जो हमारा वर्ब बन रही है उसमें देखिए यहाँ पर I F E इसका यूज किया है। तो हम इनका जब लगाते हैं पीछे की तरफ तो हम कुछ चीज़ों को हटा भी देते हैं। जैसे हमने सिंपल में से ई हटा दिया और यहाँ पर आई लिया है हम, तो इस तरह से कुछ चीज़ें हटा भी देते हैं। सिंप्लीफाई यानी सरल करना या होना, इंटेंस यानी तीव्र और इंटेंसिफाई यानी कि तीव्र करना या होना, प्योर यानी शुद्ध और प्योरीफाई यानी शुद्ध करना या होना। अगला वर्ड है हमारा सेंट्रल यानी केंद्रीय और सेंट्रलाइज यानी केंद्रीय होना। तो यहाँ पर हमने क्या लगाया है, आई जेड ई। तो आई जेड ई या I S C इन दोनों में से आप कुछ भी लगा सकते हैं, दिक्कत मत लीजिएगा कि हमने शुरू में आपको I S E बताया था और यहाँ पर हमने आई जेड ई लगा दिया। आप I S E भी लगा सकते हैं और आई जेड ई, ये दोनों सेम ही आता है, इनका साउंड एक ही होता है और इनका यूज भी सेम ही निकलता है बहुत सी जगह। तो मॉडर्न यानी आधुनिक और मॉडर्नाइज यानी आधुनिकरण, पॉपुलर यानी लोकप्रिय और पॉपुलराइज यानी कि लोकप्रिय बनाना, सेक्युलर यानी धर्मनिरपेक्ष यानी कि धर्म को नहीं मानने वाला, किसी भी धर्म पर आधारित नहीं होना, तो सेकुलराइज यानी धर्मनिरपेक्ष बनाना, वेस्टर्न यानी कि पश्चिमी और वेस्टर्नाइज यानी कि पश्चिमी रंग में बनाना। अगला वर्ड है हमारा वाइट यानी सफेद और वाइटन, इससे हमारा वर्ब बनेगा वाइटन यानी सफेद करना या होना। फाइनल यानी अंतिम और फाइनलाइज यानी अंतिम रूप देना। ग्लेड यानी प्रसन्न और ग्लेडन यानी प्रसन्न करना। वाइड यानी चौड़ा और वाइडन यानी चौड़ा करना या होना। तो ये थी हमारी वीडियो। नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके इस YouTube channel classmate Nitesh पर। दोस्तों, जैसा कि आपको पता ही है कि हमारे YouTube channel पर word building की सीरीज चल रही थी, जिसमें मैंने अभी तक आपको word building के सात पॉइंट कवर करा दिए थे और इस वीडियो में मैं आपको आठवां पॉइंट कवर कराने जा रहा हूं। आठवां और आखिरी पॉइंट है ये हमारा word building सीरीज का। इसमें हम एडजेक्टिव से एडवर्ब किस तरह से बनाते हैं ये सीखने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि एडजेक्टिव और एडवर्ब होते क्या हैं। एडजेक्टिव वो होते हैं जो नाउन और प्रोनाउन की विशेषता को बताते हैं, यानी कि क्वालिटी को बताते हैं, और एडवर्ब क्या होता है जो हमारी वर्ब की क्वालिटी को बताता है। इसको हम एडवर्ब को एग्जाम्पल से समझते हैं क्योंकि बहुत के लिए एडवर्ब वर्ड नया हो सकता है आप में से। तो एडवर्ब होता क्या है, जैसे हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं इस चीज़ को। जैसे राम चलता है, तो यहाँ पर चलना क्या है, एक वर्ब है डब्ल्यू ए एल के, वॉल्क यानी चलना, ठीक है, चलना या घूमना, ठीक है। तो यहाँ पर वॉल्क एक वर्ब है और हम इस sentence में अगर एडवर्ब का यूज़ करते हैं, एडवर्ब जैसे राम तेजी से चलता है, तो यहाँ पर जो चलना, इसके आगे तेजी से जो वर्ड आया ये हमारा एक एडवर्ब है, यानी कि जो चलना था उसके आगे हमने तेजी से यूज़ कर लिया, यानी कि ये जो चलना था उसकी विशेषता बता दी, वो कैसे चल रहा है, तेजी से चल रहा है। तो यहाँ पर ये एडवर्ब है जो हमारी जो वर्ब है उसकी क्वालिटी को बता रहा है कि वो किस तरह का है। तो चलिए आज का ये वीडियो लेक्चर शुरू करते हैं। इस वीडियो के लास्ट में मैं आपके कुछ सवाल हैं उनका जवाब दे दूंगा, और इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और channel पर नए हैं तो subscribe जरूर कर दीजिएगा। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहले हम एक सिंपल जो रूल है एडजेक्टिव से एडवर्ब बनाने का वो देख लेते हैं। साधारण हम एडजेक्टिव से एडवर्ब बनाने के लिए एल वाई का यूज़ करते हैं, एल वाई प्रत्यय का यूज़ करते हैं, यानी कि अगर हम एडजेक्टिव के लास्ट में एल वाई लगा देंगे तो वो हमारा एडवर्ब बन जाएगा। कैसे, चलिए देखते हैं एग्जाम्पल से। एक तरफ मैंने एडजेक्टिव लिखे हुए हैं और दूसरी तरफ मैंने एडवर्ब लिखे हुए हैं। तो चलिए देखते हैं, बनाते हैं। सबसे पहले हमारा एग्जाम्पल है आर्टिफिशियल, यानी कि कृत्रिम। इससे हमारा एडवर्ब बनेगा आर्टिफिशियली, यानी कृत्रिम रूप से। सेसलेस यानी निरंतर और सेसलेसली, ये हमारा एडवर्ब बना। मैं बार बार दोबारा नहीं बोलूँगा क्योंकि आपके लिए कुछ चीज़ें आपके कानों में खटकेगी, तो इसलिए मैं दोबारा नहीं बोलूँगा, उन चीज़ों को आप समझते जाइएगा, ठीक है। तो चलिए अगला वर्ड है हमारा एडिक्वेट यानी पर्याप्त। इससे हमारा बनेगा एडिक्वेटली यानी कि पर्याप्त रूप से। बेसलेस यानी निराधार, और इससे बनेगा बेसलेसली यानी कि बिना आधार के। कैजुअल यानी आकस्मिक, इससे बनेगा कैजुअली यानी कि संयोग से। कांस्टेंट यानी कि लगातार और कॉन्स्टेंटली यानी कि निरंतर। एविडेंट प्रत्यक्ष, एविडेंटली यानी स्पष्टता से। अगला वर्ड है हमारा फिगरेटिव यानी आलंकारिक, और फिगरेटिवली यानी कि आलंकारिकता से। हैस्टी यानी कि जल्दबाजी और हैस्टली यानी कि जल्दी से। अल्टीमेट अंतिम और अल्टीमेटली यानी कि अंतिम रूप में या अंत में, ठीक है। तो अल्टीमेट का मतलब ये नहीं कि यहाँ पर यहाँ पर हम एडजेक्टिव के रूप में यूज़ कर रहे हैं, बहुत सी जगह अल्टीमेट का यूज़ और भी होता है, अलग मीनिंग पर भी यूज़ होता है। तो ये मत समझिएगा कि यहाँ पर जो दे रखा है वही उसका मीनिंग है, ठीक है ना। तो इनके कुछ और मीनिंग भी निकल सकते हैं। सेकेंड रूल है हमारा निम्न विशेषणों, एडजेक्टिव को हिंदी में हम विशेषण बोलते हैं, के अंत में एल ई है, इनका क्रिया विशेषण, एडवर्ब को हम क्रिया विशेषण बोलते हैं हिंदी में। एडवर्ब करते समय हम सिर्फ अंतिम ई का वाई कर देते हैं। तो इस रूल को मैं अच्छी तरीके से समझाता हूँ। अगर जो हमारा एडजेक्टिव है उसके लास्ट में क्या आ रहा है, एल ई आ रहा है, तो वहाँ पर हम क्या करेंगे, अगर हमको एडवर्ब बनाना है तो वहाँ पर एल ई आ रहा है तो ई को हटा देंगे, एल को तो वहीं रखेंगे और ई को हटा देंगे और वहाँ पर वाई लिख देंगे। इस चीज़ को हम एग्जाम्पल से समझते हैं। चलिए, तो वही एक तरफ मैंने एडजेक्टिव लिखे हुए हैं और दूसरी तरफ मैंने एडवर्ब लिखे हुए हैं। चलिए बनाते हैं। हम्बल यानी कि विनम्र या नम्र, ठीक है, तो इससे हमारा एडवर्ब बनेगा हम्बली।
अगला है इनविटेबल यानी अनिवार्य, इससे हमारा बनेगा इनविटेबली यानी अनिवार्य रूप से। फोर्सिबल यानी बलपूर्वक किया हुआ और फोर्सिबली यानी बलपूर्वक। लिजबल सुवाच्य, और इससे हमारा वर्ड जो एडवर्ब बनेगा वो है लिजबली यानी स्पष्टता से। फेवरेबल यानी कि अनुकूल और फेवरेबली यानी कि अनुकूल रूप से। चलिए अब हम देखते हैं हमारा rule number third. Rule number third है विशेषणों यानी कि एडजेक्टिव के अंत में आई सी है, इनका क्रिया विशेषण यानी कि एडवर्ब बनाते समय हम ए डबल एल वाई इसका यूज करते हैं। यानी कि यहाँ पर कुछ भी नहीं हटाना है, बस ये देखना है कि जिस एडजेक्टिव के लास्ट में क्या आ रहा हो, आई सी आ रहा हो, तो वहां पर हमको कुछ ऐड करना है, न कि हटाना है। ए डबल एल वाई इसको हमको ऐड कर देना है। तो चलिए देखते हैं कैसे ऐड करेंगे। सिस्टमेटिक यानी व्यवस्थित, तो इससे हमारा एडवर्ब बनेगा सिस्टमेटिकली यानी कि व्यवस्थित रूप से। ड्रामेटिक यानी नाटकीय, और इससे हमारा एडवर्ब बन रहा है ड्रामेटिकली यानी नाटकीय रूप से। एम्फेटिक यानी जोरदार, तो इससे हमारा वर्ड बनेगा एम्फेटिकली यानी जोर के साथ। एनर्जेटिक उत्साही, एनर्जेटिकली यानी उत्साह से। ग्रामेटिकल व्याकरण का, ग्रामेटिकली व्याकरण की दृष्टि से। तो ये था हमारा वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिएगा। और आपका लास्ट वीडियो में कमेंट था कि सर ई एन लगाने पर कोई रूल बताइए कि इसको कैसे लगाते हैं। जैसे कि कुछ एग्जांपल्स थे उस वीडियो के अंदर मेरे, जिसमें मैंने कुछ वर्ड्स के लास्ट में ई एन लगा रखा था और कुछ वर्ड्स के शुरू में जैसे इनलार्ज, इस तरीके से मैंने ई एन लगा रखा था। वहाँ पर आपको शायद कन्फ्यूजन हुआ होगा कि इस तरह से कैसे कर रखा है कि शुरू में और लास्ट में दोनों तरफ ई एन लगा रखा है, तो इसके लिए कुछ रूल भी होता होगा। तो इस तरह का कुछ भी रूल नहीं होता है, मैं बता दूं आपको। ये सिंपल रूल थे सारे जो word building के थे हमारे। ये सिर्फ आपकी जो वोकैब है उसको इम्प्रूव करने के थे। तरह तरह से मैं आपको जैसे नाउन से प्रोनाउन, प्रोनाउन से नाउन और वर्ब से एडवर्ब, इस तरह से बना के बता रहा था कि इस तरह से भी आप अगर एग्जाम में बैठे हुए हैं और आपको वर्ड नहीं सूझ रहे हैं तो आप इस तरह से घुमा फिरा कर उस वर्ड को ही उसका आंसर बना सकते हैं या कुछ वर्ड्स बना सकते हैं अगर आपको वर्ड नहीं सूझ रहे हैं। तो ये सिंपल एक वीडियो था हमारा, और ज़्यादातर इसमें जो मैंने रूल्स बताए वो सिर्फ आपको यहाँ पर कुछ वर्ड्स के लिए ही काम करेंगे। जो मैंने वर्ड्स आपको बताएं उन वर्ड्स पर ही काम करेंगे। आप सारे वर्ड्स में यूज़ करें तो वहाँ पर भी संभव नहीं है कि सब में काम करें। तो आपको मेरी बात समझ में आई होगी कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ आपसे। तो ये चीज़ें कुछ जगह ही काम करेगी, ज़्यादातर जगहों पर काम नहीं करेगी। अगर आपको अच्छी तरह से आपकी English वोकैब को इम्प्रूव करना है तो आप डेली English न्यूज़पेपर पढ़िए। मैं कुछ चीज़ें आपको बता देता हूँ कि किस तरह से आप अपनी जो English वोकैब को है उसको इम्प्रूव कर सकते हैं। डेली न्यूज़पेपर पढ़िए, English मूवीज़ देखिए जो Hindi डब हो, Hindi डब हो जो हिंदी में तो हो और English डब हो, उन मूवीज़ को देखिए, वो भी आपको English को इम्प्रूव करेगी। आप तरह तरह की Stories पढ़िए English के अंदर, नॉवेल्स पढ़ सकते हैं आप, नॉवेल्स से English डब हो रही है। आप जो छोटे बच्चे हैं वहाँ से शुरुआत कर सकते हैं, उनकी बुक्स को पढ़कर शुरुआत कर सकते हैं English की। तो इस तरह से आपके वोकैब, इस तरह से मैं एक वीडियो लेके आने वाला हूँ जल्दी, जिसमें मैं आपको बताऊँगा कि किस तरह से आप अपनी English को इम्प्रूव कर सकते हैं। और ये हमारी आज की word building सीरीज़ की लास्ट वीडियो थी। इसके बाद में हम कुछ और नया शुरू करने वाले हैं। अगर आपके जहन में कुछ है कि आप अब क्या देखना चाहते हैं या क्या पढ़ना चाहते हैं तो उसको कमेंट बॉक्स में लिख कर डालिए, वहाँ से मैं आपको रिप्लाई दूंगा कि हाँ चलो ये करते हैं। तो अगर रिप्लाई नहीं दूंगा तो वीडियो बना ही दूंगा उसके ऊपर कि चलिए आपने ये सजेस्ट किया था और उस पर वीडियो आ गई। बता दीजिए कि आप sentence पढ़ना चाहते हैं अलग-अलग टाइप के, जैसे हमारे जो हट के sentence चल रहे थे थोड़े दिन पहले, सीरीज चल रही थी उसकी भी अलग से, उन तरह के sentence बना दूंगा मैं, या फिर वोकैब पे डाल दूंगा, या फिर कुछ नया डालेंगे। अब कंटिन्यू काम करना है, टेंशन मत लीजिए, वीडियो लगातार आने वाली है। तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, और channel पे नए हैं तो subscribe कर दीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, have a nice day.